हमारे यहाँ पर gents, ladies and kids undergarments का विशेष प्रबंध है। जेंट्स में जैसे Jockey, US Polo, Venus and Lux, Dixcy, Macho, purse and belt. Ladies के अंदर Jockey, body care, Kalyani, Scenty, Dream, Sonari ETC. Colour cosmetic के अंदर L.A. Girl, MAC, Kryolan, Maybelline, Lakme, L'Oreal ETC. Cosmetic के अंदर बॉडी शॉप, मामाअर्थ, बायोटिक ईटीसी। विवाह शादियों में मेकअप किट पर हमारे यहाँ पर भारी लेस है। Address Shanti super store, Arnia वाली वाले, नियर शर्मा नमकीन भंडार, गली पुरानी कमेटी वाली, सिरसा।
नमस्कार, मैं हूं प्रमोद और आप देखना शुरू कर चुके हैं the Sadaknama dot com. Haryana में पंचायत चुनाव की अभी तारीख है वो निर्धारित नहीं की गई है, लेकिन पंचायत चुनाव को लेकर के गांव में रंजिशन और जो है वाद विवाद का दौर है वो शुरू हो चुका है। आज एक नया मामला है वो सामने आया है यमुनानगर के बाल छप्पर गांव में, जहां पे रात को फायरिंग की गई है और कई राउंड है वो फायर की गए हैं। लेकिन गांव के लोगों ने ये सोचा रात को कि बिजली की गड़गड़ाहट की वजह से वो नहीं उठे और सुबह है वो फायरिंग है उसके जो कारतूस है वो मिले हैं और एक दुकान पर तीन राउंड फायरिंग की गई है, एक दुकान पर एक राउंड फायरिंग की गई है और एक हवाई फायर किया गया है। और ऐसा बताया जा रहा है कि गांव में रंजिशन ये मामला है वो चल रहा है सरपंच चुनाव को लेकर के, और पोस्टर भी लगा दिया गया है कि जो भी गांव में सरपंच बनना चाहेगा वह अपनी मौत का खुद जिम्मेदार होगा। इसको लेकर के जो पुलिस है यमुनानगर की मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी गई है। ऐसा भी बताया जा रहा है कि बाल छप्पर गांव के निवर्तमान सरपंच है उसकी भी मई 2021 में हत्या कर दी गई थी, जिसमें दो लोगों पर मामला दर्ज किया गया था, जिनमें से एक आरोपी को पुलिस ने पकड़ लिया था, दूसरा आरोपी अभी भी फरार था। गांव के लोगों का यह कहना है कि जो आरोपी फरार था उन्हीं उसी का जो है नाम लिया जा रहा है कि जो फायरिंग की गई है और जो है धमकाया जा रहा है, जान से मारने की जो धमकी है वो दी जा रही है सीधे तौर पर। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और मामले की जांच है वो की जा रही है। और हम आपको बता दें कि यमुनानगर के बाल छप्पर गांव में ये जो मामला है वो सामने आया है, जहां पे आ, ये कहा जा रहा है कि ये गोलियां गांव के ही वीरेंद्र ने चलाई है। वीरेंद्र निवर्तमान सरपंच की पति रशपाल की हत्या का आरोपी बताया जा रहा है और पुलिस का कहना है कि यह जांच में ही साफ होगा कि फायरिंग किसने की है। छप्पर पुलिस ने शिकायत पर धारा दो सौ पिचासी, पाँच सौ छह और आर्म्स एक्ट के तहत केस दर्ज कर लिया है। बाल छप्पर निवासी राजेश कुमार ने छप्पर पुलिस को दी शिकायत में कहा है कि उन्होंने मकान के पास चार दुकानें हैं मधार रोड पर बनाई हुई है, जिसमें से एक दुकान उसकी पत्नी सीमा देवी की है। 6 जनवरी की शाम करीब सात बजे जब वो अपनी दुकान से अपने घर आ रहे आ गए थे तो करीब रात को 11 बजे जो है तीन बार धमाके की आवाज़ सुनाई दी। उनको लगा कि ये मौसम की बिजली कड़की है, लेकिन शुक्रवार को सुबह पड़ोसी राजेंद्र ने उनको बताया कि उनकी दुकानों में गोलियां चली हुई हैं और जिसको लेकर के जो है मामला अब दर्ज कर लिया गया है। ऐसा भी बताया जा रहा है कि गांव 22 मई 2021 को सरपंच सतनाम कौर के पति रसपाल सिंह की हत्या कर दी गई थी और वे पंचायती ज़मीन पर गए थे, वहां पर उनको गोलियों से भून दिया था और उस मामले को लेकर के वीरेंद्र और सुखविंदर दोनों पर मुकदमा दर्ज किया गया था। दोनों का हाथ था, जिसमें से सुखविंदर को पंजाब से पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था, बल्कि जबकि वीरेंद्र है वो अभी फरार चल रहा था। और ऐसा बताया जा रहा है कि वीरेंद्र का इस फायरिंग और जो धमकी दी गई है उसमें नाम हो सकता है। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कर दीजिए ताकि तमाम लोगों तक ये जानकारी पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया।